हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Das academy में। तो दोस्तों आज हम लोग क्या करेंगे कि आज हम लोग टॉप 50 करंट अफेयर क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करेंगे। 2018 का टॉप 50 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो आपके आने वाले हर एक एग्जाम के लिए फ़ायदा होगा। चाहे आप कोई भी एग्जाम दे रहे हो उसके लिए बहुत ही फ़ायदा होगा। देखिए कोई भी एग्जाम में आपका जैसे कुछ पहले का ही आपका करंट अफेयर पूछा जाता है। मान लीजिए अभी 2019 में कोई भी एग्जाम हो रहा है तो उसमें 2018 का बहुत सारा क्वेश्चन पूछा जाएगा करंट अफेयर का, ठीक है। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर दबा लें और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें। देखिए सबसे पहले हमारा क्वेश्चन है कि हाल ही में किस बैंक के गवर्नर उर्जित पटेल ने इस्तीफा दिया है, ठीक है। आप सभी को पता है कि उर्जित पटेल जो अब गवर्नर था वो कौन से बैंक का गवर्नर थे, तो इसको आपको राइट आंसर बताना है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए आपका आरबीआई बैंक, ठीक है। वे आरबीआई बैंक के गवर्नर, गवर्नर थे, ठीक है, जिन्होंने इस्तीफा दे दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस, इंटरनेशनल सिविल एविएशन दिवस कब मनाया जाता है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस कब मनाया जाता है, तो ये आपका 7 दिसंबर को मनाया जाता है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, मिस वर्ल्ड 2018 का खिताब किसने जीता, ठीक है। मिस वर्ल्ड 2018 का खिताब किसने जीता, तो वो आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, वानेसा पोसे डी लियोन, ठीक है। इन्होंने ही मिस वर्ल्ड 2018 का खिताब जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रूफटॉप सौर ऊर्जा परियोजना के लिए नाबार्ड ने किस के साथ समझौता किया है, ठीक है। जो आपका रूफटॉप सौर ऊर्जा परियोजना है तो उसके लिए नाबार्ड ने किसके साथ समझौता किया है, तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, जीसीएफ, ग्रीन क्लाइमेट फंड, ठीक है, इनके साथ ही इन्होंने समझौता किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2035 तक दुनिया का सबसे ज़्यादा इकोनॉमी वाला शहर कौन सा रहेगा, ठीक है। दो हज़ार पैंतीस, पैंतीस तक सबसे ज़्यादा इकोनॉमी वाला शहर कौन सा रहेगा, तो ये आपका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, सूरत, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, विदेश, विदेशों से धन प्राप्त करने के मामले में कौन सा देश पहले स्थान पर है, ठीक है। विदेश, विदेशी से धन प्राप्त करने के मामले में कौन सा देश पहले स्थान पर है, तो वह है हमारा अपना देश भारत, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के सरकार ने विदेशी नागरिकों के लिए अलग से कानून बनाया है, ठीक है। वह कौन सा देश है जिन्होंने विदेशी नागरिक के लिए अलग कानून बनाया है, तो आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा, जापान। जो जापान है उन्होंने अलग कानून बनाया है जो विदेश के नागरिक के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया की पहली हाइड्रोजन ईंधन से चलने वाली ट्रेन किस देश से बनाई है, ठीक है। दुनिया की पहली हाइड्रोजन ईंधन से चलने वाली ट्रेन किस देश ने बनाई है, तो आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा, जर्मनी के द्वारा ये बनाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में शाहपुर कड़ी बांध परियोजना को मंजूरी दी गई है? ठीक है, किस राज्य में शाहपुर कड़ी बांध परियोजना को मंजूरी दी गई है? तो ये आपका ऑप्शन सी पंजाब में दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि हाल ही में RBI reserve bank of India के नए गवर्नर गवर्नर कौन बने हैं? ठीक है, तो उर्जित पटेल जब इस्तीफा दे दिए तो उनके जगह पर किसको बनाया गया है? तो ये आपका ऑप्शन सी सही होएगा, सूर्यकांता दास। ठीक है, सूर्यकांता दास को नया गवर्नर बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है कि राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? ठीक है, राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो ये आपका कब मनाया जाता है? तो आपका ये चौदह दिसंबर को ये मनाया जाता है। ठीक है, ये आपको याद रखना है, कब मनाया जाता है? तो ये आपका चौदह दिसंबर को मनाया जाता है, राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है कि हाल ही में वर्ल्ड टूर फाइनल का खिताब जीतने किसने जीता? ठीक है, वर्ल्ड टूर फाइनल का खिताब किसने जीता? तो वो आपका पीवी सिंधु के द्वारा ये जीता गया है, तो इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने संकट प्रबंधन योजना तैयार की है? ठीक है, हाल ही में किसने संकट प्रबंधन योजना तैयार की है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए आपका हो जाएगा, भारत सरकार। भारत सरकार के द्वारा ये तैयार की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आईसीसी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का आधिकारिक प्रायोजक किसे घोषित किया गया है? ठीक है, तो ये आपका रॉयल स्टेग को घोषित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस स्थान पर टीबी मुक्त शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया? ठीक है, टीबी मुक्त शिखर सम्मेलन का, तो ये इसका ऑप्शन ए से होगा, नई दिल्ली में इसका उद्घाटन किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व का पहला तैरता हुआ परमाणु ऊर्जा संयंत्र कहाँ शुरू किया गया है? ठीक है, तैरता हुआ तो, तो ये आपका रूस में शुरू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेरी कॉम ने वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप में कितनी बार गोल्ड जीता है? तो ये आपका कितना बार गोल्ड जीता है उनके द्वारा? तो ये आपका छः बार इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य को कृषि कर्मण पुरस्कार मिला है? तो वो आपका झारखंड को ये पुरस्कार मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एफटीआई के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? ठीक है, एफटीआई के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? तो ये आपका ऑप्शन बी बृजेंद्र पाल सिंह को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व का पहला तैरता हुआ परमाणु ऊर्जा संयंत्र कहाँ शुरू किया गया? ये तो हम लोग क्वेश्चन कर लिए, आपका ऑप्शन सी सही होगा, रूस में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यस बैंक के अंतिम अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया? ठीक है, जो आपका यस बैंक है उसका अंतिम अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया? तो आपका ऑप्शन सी सही होगा, ब्रह्मा दत्त। ठीक है, ब्रह्मा दत्त को अध्यक्ष के रूप में चुना गया है यस बैंक का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय स्टार्टअप हेल्प उस ग्रीन को किस के द्वारा सम्मानित किया गया है? ठीक है, भारतीय स्टार्टअप हेल्प उस ग्रीन को किसके द्वारा सम्मानित किया गया? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, संयुक्त राष्ट्र के द्वारा सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने किस देश के साथ हज समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा, सऊदी अरब के साथ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे मिथा मिथोई मिला शीर्षक से सम्मानित किया गया है? ठीक है, मिथोई मिला शीर्षक से, तो ये आपका ऑप्शन डी सही होगा, मैरी कॉम को सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चौथे भागीदार फोरम का उद्घाटन कहाँ किया है? ठीक है, चौथे भा, भागीदार फोरम का कहाँ उद्घाटन किया है? तो इसका ऑप्शन सी सही होगा, नई दिल्ली में इसका उद्घाटन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आरबीआई ने किस बैंक पर एक करोड़ रुपये का जुर्माना लगाया है? ठीक है, किस बैंक पर? तो ये आपका ऑप्शन सी सही होगा, इंडियन बैंक पे जुर्माना लगाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने ऑनलाइन पोर्टल इंश्योर लॉन्च किया है? ठीक है, एक ऑनलाइन पोर्टल का लॉन्च किया गया जिसका नाम है इंश्योर, तो ये किसने लॉन्च किया है? तो ये आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, राधा मोहन सिंह, राधा मोहन सिंह के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का पूर्णकालिक सदस्य कौन सा देश बन गया है? तो ये आपका ऑप्शन सी इजराइल, जो इजराइल है वो आपका फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का पूर्णकालिक सदस्य बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में W T A coach of the year कौन बना है? ठीक है, हाल ही में पहले W T A coach of the year कौन बने हैं? तो ये आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सच्चा बाजिन ये बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के नए मुख्यमंत्री कौन बनेंगे? ठीक है, तो ये आपका अशोक गहलोत अभी बन गए हैं। तो ये राजस्थान के नए मुख्यमंत्री कौन है? तो अशोक गहलोत आपका नए मुख्यमंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज दिवस, ठीक है, तो ये आपका 12 दिसंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत का पहला स्पोर्ट्स रेडियो चैनल कौन सा शुरू किया गया है? तो ये आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, स्पोर्ट्स प्लेसेस। किस मंत्रालय मंत्रालय ने Twitter account at the rate cyber Dost launch किया है? तो ये आपका गृह मंत्रालय के द्वारा ये लॉन्च किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाइम पत्रिका के पर्सन ऑफ द ईयर 2018 का खिताब किस मृत पत्रकार, पत्रकार को हुआ? तो ये आपका जमाल खशोगामी को ये मिला है, ठीक है, वो भी ये मरणोपरांत मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 19 दिसंबर 2018 को इसरो द्वारा कौन सा संचार उपग्रह लॉन्च किया गया है? तो ये आपका जी सैट सेवन ए को लॉन्च किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हॉकी विश्व कप 2018 किसने जीता? तो ये आपका बेल्जियम के द्वारा ये जीत गया है। हॉकी विश्व कप जो 2018 में हुआ था वो बेल्जियम के द्वारा जीता गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आयोजित मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड 2018 का खिताब किसने जीता है? तो ये आपका श्री सैनी के द्वारा ये खिताब जीता गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 25 टेस्ट शतक लगाने वाले दूसरे सबसे तेज बल्लेबाज कौन बन गए हैं? तो ये सभी को पता होगा, ये विराट कोहली है, वो बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2035 तक दुनिया का सबसे ज़्यादा इकोनॉमी वाला शहर कौन सा होगा? तो आपका ऑप्शन डी सही होगा, सूरत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय फिल्म को ऑस्कर के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया है? ठीक है, ऑस्कर के लिए कौन सा फिल्म को शॉर्टलिस्ट किया गया? तो आपका period and the end of sentence, इस, इस फिल्म को शॉर्टलिस्ट किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने 16 लाख से अधिक किसानों के कृषि ऋण, कृषि ऋण को माफ़ किया है? तो आपका छत्तीसगढ़ में इसको माफ़ कर दिया गया, ठीक है, इस कर्ज को 16 लाख से अधिक किसानों के कृषि ऋण को माफ़ कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो ये आपका भूपेश बघेल जी छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिस यूनिवर्स 2018 का खिताब किसने जीता? ठीक है, मिस यूनिवर्स 2018 का खिताब किसने जीता? तो आपका कैट्रियोना ग्रे के द्वारा ये खिताब जीत लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में संपन्न इंडियन टेलीविजन अवार्ड्स 2018 में बेस्ट एंकर का अवार्ड किसे मिला है? ठीक है, बेस्ट एंकर का अवार्ड तो ये आपका अंजना ओम कश्यप को बेस्ट, आपका बेस्ट एंकर का अवार्ड मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विजय दिवस कब मनाया जाता है? ठीक है, विजय दिवस कब मनाया जाता है? तो आपका 16 दिसंबर को विजय दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने भारत के बड़े नोटों पर प्रतिबंध लगाया है? ठीक है, भारत के बड़े नोटों पर प्रतिबंध किस देश ने लगाया? तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? नेपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इंडोनेशिया के किस ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ? ठीक है, इंडोनेशिया में एक आपका जो ज्वालामुखी है वो उसमें आपका विस्फोट हुआ, तो वो कौन सा? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सपुतान। ठीक है, ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। सपुतान के जो ज्वालामुखी है, सपुतान ज्वालामुखी है, उसमें विस्फोट हुई है और वो कहाँ स्थित है? वो आपका इंडोनेशिया में स्थित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस देश के लिए 1.4 बिलियन डॉलर वित्तीय सहायता की घोषणा की है? ठीक है, तो किस देश के लिए? तो आपका मालदीव के लिए किया गया है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में श्रीलंका के किस प्रधानमंत्री ने इस्तीफा दे दिया? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? महिंद्रा राजपक्षे। ठीक, महिंद्रा राजपक्षे के द्वारा प्रधानमंत्री से इस्तीफा दे दिया गया है। तो I hope आपको देखिए वीडियो अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि इस तरह के हम आपको स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करते रहते हैं। और वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट में जरूर बताएं, और कोई भी क्वेश्चन में अगर डाउट हो तो आप कमेंट में जरूर पूछें। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।